दोस्तों ये बात तो आप भी जानते हैं कि कोरोना वाइरस चीन के वुहान शहर से पूरी दुनिया में फैला था जिसके बाद से आज भी ये सिलसिला लगतार जारी है पिछले साल नवंबर महीने के आखनी हफ्तों में एफ्रीकी देश में कोरोना वाइरस के ओमिक्रोन वेरेंट का पता चला था और फिर पिछले दो महीनों में ओमिक्रोन वेरेंट तुफानी रफ्तार से पूरी दुनिया में फैल गया दोस्तों देश दुनिया को धराम कर चुका कोरोना अब घुपने टेकता नजर आ रहा है क्योंकि देश में इसके मामले बड़ी ही तेजी के साथ कम हो रहे हैं हाला कि मोत के आकड़े सरकार की चिंता को बढ़ा रहे हैं क्योंकि बीते कुछ दिनों में देश के अंदर कोरोना के केस तो घटे हैं लेकिन कोरोना से होने वाले मोतो की संख्या काफि बढ़ गई है जिसने सभी को चिंता में डाल दिया है लेकिन आपको घपराने की जरू सकते हैं कहने को तो दोस्तों दुनिया अब कोरोना से लड़कर जीना सीख गई है लेकिन दोस्तों जो लोग कोरोना से संक्रमित होकर ठीक हुए हैं उन लोगों में कुछ अजीब सी समस्याय देखने को मिल रही हैं जिन में कोरोना से ठीक हुए जादतर लोगों में सरदर्द की समस्या देखी गई लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या वाकई में कोरोना से ठीक होने के बाद उन्हीं समस्या हुई है या फिर इसके पीछे का कुछ और कारण है साथ ही सवाल ये भी उठता है कि इससे कैसे बचा जा सकता है आज आपके तमाम सवालों का जवाब लेकर मैं ह लिहाजा वीडियो के एंड तक बने रही है किसर का चक्राना बन जाएगी लोंग टरम प्रोब्लम क्या है इस समस्या के बढ़ने का कारण आफिर इस समस्या से कैसे बचे दोस्तों देश दुनिया में फैला कोरोना काफी घातक बन चुका है और अब तो इसका एक नया वाइर के लक्षण अब केवल सांस तक सिमित नहीं रह गए यह आपके शरीर के दूसरे अंगों बर भी काफी हावी हो सकते हैं इन में से जहां कुछ लक्षण संक्रमन होने के 15 दिन के अंदर दिखना बंध हो जाते हैं तो वहीं कुछ लक्षण जादा समय तक महसूस हो सकते हैं एक ऐसा ही लक्षण है बार-बार सिर का चक्राना क्या आप जानते हैं अगर आपका सर बार-बार चक्रा रहा है तो इसका क्या मतलब है क्या वाकि में कोरोना में चक्राना एक आम बात है और क्या गलती करने से आपकी समस्या जादा बढ़ सकती है आखिर इससे बचने का क् को देने वाली हूँ दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं किसे मतलब बारे में दोस्तों में दिमाग को ऐसा लगने लगता है जैसे कि आसपास की दुनिया घूम रही हो चक्राने के मुख्य कारण शरीर में कमजोरी पाने की कमी होना अत्यादी होते हैं इसलिए कोरोना संक्रमन के दोरान चक्राने की वज़े वाइरस है या कुछ और ये बतलाना काफी मुश्किल होता है लेकिन विशेश्यग्दों के हैं इसक्राने नुसार के लॉंग टूम सिंटम्स में सिरदर्द डायरिया सांस का फूलना और ठकान होना काफी कोमन हैं ये लोगों को कोरोना से रीकवर होने के बाद भी आ सकते हैं शिर्चक्राने की समस्या भी मरीजों में देखे जा रही है हाला कि बहुत कम लोगों के स समय तक बनी रह सकती है दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिर ये समस्या कैसे बढ़ सकती है और आपको इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए दोस्तों इंगलेंड की हेल्थ एजिंसी नेशनल हेल्थ सर्विस यानि की एन एचेस इसके अनुसार कोरोना इंफेक्शन होने प तो आपका बैलेंस बिगर सकता है और आपको चलने फिरने में भी परेशानी हो सकती है कुछ मामलों में मरीज को कान वजना कम सुनाय देना और आखों में खिचाव भी महसूस हो सकती है कंडिशन खराब होने पर आपको हर समय चकर महसूस हो सकते हैं इस इस्थिती में तु की फुलकी एक्सरसाइज के साथ जादा से जादा आराम करें जादा मैनत करने वाला कोई भी काम नहीं करना चाहिए अपनी डाइट में हर न्यूट्रेंज शामल करने की कोशिश करें और नींद समय पढ़ लें कोरोना पॉजिटिव होने के अगले 15 दिन तक डॉक्टर की सला पर अपने शरीर की देख बाल करें और वैसी ही आगे 15 दिनों तक भी करते रहें